स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे channel S2T में। आज के शो Future Friday में हम बात करेंगे Algae Biodiesel के बारे में। तो आइए जानते हैं। तो पहले आपको ये समझना पड़ेगा ये है क्या। तो है ये Hydrocarbon. जैसे आप लोगों को पता है कि हाइड्रोजन और कार्बन का मिक्सचर को Hydrocarbon कहते हैं। जैसे कि मीथेन हुआ जिसमें एक कार्बन है और चार हाइड्रोजन है, वैसे ऐसे करके चेन बढ़ते जाता है। तो बहुत ज़्यादा अगर कार्बन है तो उसको हम लोग कोयला कहते हैं। और उसी हिसाब से जैसे जैसे कार्बन और हाइड्रोजन का रेशियो चेंज होता है अलग अलग चीज़ मिलते जाता है। मीथेन में हाइड्रोजन ज़्यादा होता है, कार्बन कम होता है। थोड़ा सा नीचे आइए LNG LPG के लेवल पे आइए तो आपको ज़्यादा हाइड्रोजन मिलेगा, लेकिन मतलब मीथेन के कंपेयर में आपको कम मिलेगा। लेकिन और नीचे आते जाइए जहाँ पे आप लिक्विड माने एथेनॉल, ब्यूटेनॉल और बेसिकली ये सब कंपोनेंट्स होते हैं आपके पेट्रोल और डीजल में, तो आपको कार्बन ज़्यादा मिल रहा है, हाइड्रोजन कम मिल रहा है, लेकिन है सब Hydrocarbon ही। तो Hydrocarbon कुदरत ही बनाता है, biology ही बनाता है। बस हम लोग जो ज़मीन से तेल निकाल रहे हैं वो पुराना है, मतलब पुराने पेड़ पौधे जब मर गए, जब गिरे ज़मीन में, जब ज़मीन में दफन हो गए, घटते घटते नीचे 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 बहुत नीचे चले गए, तब उसके बाद वो बायोफ्यूल बन गए जिसमें वो फॉसिल फ्यूल कहलाते हैं। तो सब मिलाने के बाद आपको बस ये समझना है कि ऑर्गेनिक लाइफ ही हम लोग का हमेशा हम लोग Hydrocarbon देता है, मतलब जीवित चीज़ ही हम लोग का Hydrocarbon देता है सोलर एनर्जी को बदल के। मतलब जो ऊर्जा उसमें है वो सूर्य की ऊर्जा है। तो जैसे कि आप वेजिटेबल ऑयल जो आप खाना बनाने में इस्तेमाल करते हैं वो भी फ्यूल ही है, ईंधन ही है, उस पर हम लोग चलते हैं। और चाहें तो आप डीजल का कोई भी गाड़ी भी उस पर चला सकते हैं। चलाना मैं कहूँगा नहीं क्योंकि ये बहुत महंगा आता है पर लीटर, दूसरा उससे आपका माइलेज ज़्यादा मिलेगा नहीं क्योंकि वो उतना फिल्टर्ड नहीं होता है डीजल जितना। तो आप यही समझिए। और इसको जलाने का कोई नुकसान नहीं होने वाला क्योंकि ये carbon neutral है, मतलब जितना भी आप कार्बन डाइऑक्साइड को जलाने के दरमियान छोड़ेंगे वो दोबारा नया फसल आपका खा लेगा, तो आपको कोई टेंशन नहीं है, carbon neutral है। और हम लोग बस सौर ऊर्जा पे चल रहे हैं, बस सोलर ऊर्जा, सोलर एनर्जी को हम लोग केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करके रख ले रहे हैं। बस समझिए एक अच्छा सा केमिकल बैटरी बना ले रहे हैं। तो इसमें हम लोग का इतना इंटरेस्ट क्या है? सबसे पहला इंटरेस्ट है कि ये फॉसिल फ्यूल ही है जो हम लोग को मिलेगा Algae Biodiesel से, वो फॉसिल फ्यूल ही है। फॉसिल फ्यूल बस हम लोग स्टेप हटा दिए कि वो ज़मीन में दफना गया, उसके बाद कई लाख करोड़ साल इंतजार करना पड़ा, वो बस इंतजार का स्टेप निकालते रहे, बाईपास करते रहे, डायरेक्ट बना रहे हैं। तो उसका फ़ायदा आप ये समझिए, आप बैटरी पे बना सकते हैं, आप बैटरी पे प्लेन भी बना सकते हैं, इस पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है। लेकिन आप बैटरी पे जंबो जेट नहीं बना सकते। जंबो जेट जो मतलब छोटे प्लेन बना सकते हैं, इसमें 4-5 आदमी आराम से जा सके, आप टैक्सी बना सकते हैं मतलब समझिए। लेकिन आप एक फुल फ्लेज जंबो जेट इस साइज़ का नहीं बना सकते। लेकिन Hydrocarbon से ही आराम से चलता है। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन बहुत ख़राब चीज़ है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि वो फ्यूल ख़राब है, प्रॉब्लम है कि उसकी डेंसिटी बहुत कम है। मतलब 1 लीटर हाइड्रोजन, मतलब आपको 1 लीटर किरोसिन के अगर अगेंस्ट खड़ा होना है कि मतलब कितना लीटर हमको हाइड्रोजन चाहिए, वो 11 लीटर चाहिए होता है, और वो लिक्विड फेज़ में रहता नहीं है। लिक्विड फेज़ के लिए आपको उसको क्रायोजेनिक करना पड़ता है, मतलब एकदम सुपर कूल करना पड़ता है, ऑलमोस्ट एब्सोल्यूट जीरो तक ठंडा करना पड़ता है। तो समझिए ना तो वो रूम टेम्परेचर पर रहेगा, ना ही मतलब पैकेट जो चाहिए, मतलब समझिए ऐसा हो जाएगा कि कोई जो ऑयल का कंटेनर होता है उसमें कंटेनर में फ्यूल भरा हुआ है, वो छोटा सा ऑयल पेलोड को ले जा रहा है। तो आप ये समझिए हाइड्रोजन की डेंसिटी ना होने के चलते कार्बन से मिला देना ज़्यादा अच्छा रहता है। मीथेन में डेंसिटी बढ़ जाती है। अब जैसे जैसे हैवियर चीज़ की तरफ आएंगे डेंसिटी बढ़ती जाएगी। जैसे कोयला पे तो हम लोग का सबका घर चलता है, और आप डीजल से तो बड़े बड़े, मतलब डीजल से तो ज़्यादा पावरफुल कोई फ्यूल ही नहीं है लिक्विड फ्यूल के मामले में। तो ये सब बेसिकली केरोसिन का ही वेराइटी पे चलता है, जिसको RP1 कहते हैं, मतलब RP1 नहीं करना, जेट फ्यूल 1 कहते हैं। तो बेसिकली जेट फ्यूल आप Hydrocarbon ही होता है, आप इसको हाइड्रोजन से नहीं चला सकते, आपको इसको बैटरी से नहीं चला, आपको चलाना है इसको Hydrocarbon से, तो आप Hydrocarbon डायरेक्ट बना लो। दूसरा, आपको इंफ्रास्ट्रक्चर में कोई चीज़ नहीं हो, जैसे आप लोगों को बैटरी के कार मतलब इलेक्ट्रिक गाड़ी के बारे में आप लोग इतना आजकल ध्यान दे रहे होंगे, तो आप ये तो समझिए ना कि मतलब अगर सबको इलेक्ट्रिक कार यूज़ करने लगा तो मतलब पावर प्लांट एक्स्ट्रा बनाने पड़ेंगे, मतलब कंपनी बनाएगी क्योंकि उससे उसका फ़ायदा होगा, मतलब वो जितनी बिजली बेचेगी उतना ज़्यादा उसको फ़ायदा होगा, तो वो तो चाहेगी कि ऐसा करें। लेकिन मतलब एक भारी भरकम मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर चेंज करना पड़ेगा आपको, समझिए कितने सारे पावर प्लांट खोलने पड़ेंगे, कितने सारे मतलब ट्रांसफार्मर डालने पड़ेंगे ताकि उतना उतना हैवी लोड बर्दाश्त किया जा सके। तो इसके बारे में थोड़ा सोचना पड़ेगा। अगर आप Algae Biodiesel यूज़ करते हैं आपको इंफ्रास्ट्रक्चर चेंज नहीं, आपकी जो गाड़ी है वही क्लीन हो जाएगी। दूसरा, इसका कोई क्रॉप पे इंपैक्ट नहीं है। मैं इसीलिए बार बार इस बात पे फोकस कर रहा हूँ कि Algae Biodiesel, मतलब बीच में स्टार्टिंग में रूडोल्फ डीजल, जिस बंदे ने डीजल इंजन बनाया था, उसने डीजल इंजन इसलिए बनाया था कि वो चाहता था कि पेट्रोल कंपनी ट्रैक्टर का फ्यूल पे अगर कंट्रोल रखेगी तो वो खाने का मतलब उस पर मोनोपोली बना लेगी। तो वो ये बात को पसंद नहीं करता था कि किसी के पास इकलौता पावर हो, कि मतलब वो बोल दिया कि तेल महंगा हो गया तो तुम गए। तो वो ऐसा बनाए कि आप डीजल इंजन जो है उसमें जितने भी पेट्रोल इंजन के साइड इफेक्ट थे उस सबको ठीक किया, और इसीलिए डीजल इंजन धीरे चलता है। धीरे चलने से मतलब आपका चीज़ बहुत देर, बहुत साल तक टिकेगा, और बेरिंग्स बहुत लंबी टिकेगी, गर्मी कम पैदा होगा और स्पार्क प्लग भी नहीं लगता। तो आप मतलब समझ लीजिए डीजल इंजन बहुत एडवांस technology है। और तो उनका आइडिया ये था कि ठीक है चलो एक नया इंजन बना लिया सब ठीक है, उसमें चलाएंगे क्या। तो इनका आइडिया था कि जैसे सरसों का आप मान लीजिए खेती कर रहे हैं, सरसों का एक छोटा सा एरिया रख के उसका तेल निकाल के आप अपना ट्रैक्टर में डालिए। हिसाब यही था, मतलब आप खेती, कोई भी किसान खेती करेगा उसी से एक छोटा सा हिस्सा वो रख देगा कि ट्रैक्टर चलाने के लिए जितना मतलब ईंधन चाहिए हम लोग यहाँ उगा लेते हैं। ये रूडोल्फ डीजल का आइडिया था। इसीलिए आज भी आप कोई भी डीजल गाड़ी खरीद लीजिए, आप चाहिए एक रिफाइन या सरसों तेल 1 लीटर लीजिए, डालिए, आपका कोई भी डीजल वाला गाड़ी चलेगा। हाँ, उसके बाद आप फ्यूल फिल्टर साफ कर लीजिए, क्योंकि मैंने बताया उसको रिफाइन नहीं किया जाता उतना, मतलब रिफाइन ऑयल कहते हैं फिर भी उतना रिफाइन नहीं होता। तो ये समझिए। लेकिन तब उसका कीमत ये भरना पड़ा कि उसको बीच में लोग, जब तेल का दाम बीच में बहुत तेज भागा तो लोग इस पर कूद गए, जिसमें फसल को वो लोग इसमें बदलने लगे तेल में। तो कर सकते हैं, रूडोल्फ डीजल का भी यही आइडिया था, लेकिन ये बहुत नुकसानदायक है क्योंकि फसल वाली एरिया बहुत महंगी होती है। मतलब जो ज़मीन उपज देती है वो ज़मीन महंगा होता है। अब आप उस जगह पे खाना उगाएंगे तो खाना सस्ता रहेगा, अगर आप उस जगह पे खाना ना उगा के आप तेल उगाने लगे तो आपका समझिए खाने का उगाने का जगह कम हो गया, खाना का दाम बढ़ गया, तेल का भी दाम बढ़ गया, क्योंकि आप महंगा ज़मीन खरीदते हैं। तो ये एकदम अच्छा आइडिया नहीं था। मतलब फसल वाली ज़मीन सिर्फ खानों के लिए रहनी चाहिए, उस पर तेल वोल उगाना अच्छा आइडिया नहीं था। इसीलिए बायोफ्यूल जो भी आप सुनेंगे सोया से चलता है या कॉर्न से चलता है, अच्छा आइडिया नहीं है। तो ये Algae biofuel काम कैसे करता है, आप तो फसल का तो समझ गए, तो इसमें क्या हो रहा है, इसमें ये हो रहा है कि प्लांट जो है, प्लांट आपको जैसे मैंने बताया कि सोलर एनर्जी को Hydrocarbon में बदलने का काम प्लांट करता है। तो प्लांट तो एक बड़ा चीज़ है, पौधा तो एक बड़ा चीज़ है, एलजी बहुत छोटा है, मतलब एलजी से छोटा प्लांट नहीं मिल सकता। हाँ, आपको इस तरह के कुछ एलजी मिलेंगे जिसमें एक एलजी नहीं है, वो एलजी का एक कल्चर है, मतलब समझिए कॉलोनी टाइप है जिसमें मतलब खूब सारे एलजी है। तो सबसे छोटे लेवल पे ये काम कर रहा है। अब छोटे लेवल पर काम करने का फायदा ये होता है कि सारा हिस्सा आपका काम कर रहा है। आप जैसे देखिए पेड़ में पत्ती है तो तना में आपका Hydrocarbon है, लेकिन पत्ती का तो कोई काम नहीं है। मतलब आप पत्ती जला सकते हैं लेकिन कुछ फालतू मिलेगा नहीं उतना एनर्जी। इसमें यह होता है कि सिर्फ एक सेल, मतलब एक छोटा से छोटा, मतलब एक सेल ही सब काम कर रहा है, मतलब सेल ही सोलर मतलब फोटोसिंथेसिस कर रहा है, सेल ही Hydrocarbon बना रहा है। तो आप समझिए कि 1 लीटर पानी में अगर आप पूरा एलजी उगा देते हैं तो वो सारा का सारा, वो जितना एलजी उगा उसमें वो सारा का सारा बायोडीजल है। ऐसा नहीं कि लकड़ी भी निकल रहा है आपको साथ में, वो पूरा का पूरा बायोडीजल ही निकल रहा है। ये सबसे बड़ा बात है। और ये छोटा होने के चलते उगाया कई घंटों में जा सकता है, कई दिन नहीं। जैसे फसल आप कीजिएगा साल में एक ही बार कर सकते हैं। कुछ कुछ फसल जो crop cycle, regular crop cycle करेंगे वो भी तो महीने लगेंगे, कुछ हफ्ते तो लगेंगे ही। ये डेली हो सकता है, मतलब डेली आज फ्रेश पानी डालिए और एलजी का बायोकल्चर डालिए, शाम होते होते तक वो पूरा पानी में बायो एलजी फैल चुका होगा। तो इसका बहुत तेज़ी से बढ़ोतरी होता है। मतलब आप 1 लीटर में थोड़ा सा एलजी डालिए, धड़ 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 धड़, अगर न्यूट्रिशन है, अगर कार्बन डाइऑक्साइड है, अगर सनलाइट है तो मतलब वो सब कम पड़ गया तो ये काम नहीं करेगा, लेकिन अगर है तो ये बहुत तेज़ी से ग्रो करता है। जैसे कि आप लोगों को पता ही है, पीट्री डिश में दिखाता है ना पिक्चर सब में, थोड़ा सा कुछ डाला धड़ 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 करके फैल गया, वैसा होता है इसके साथ भी। तो इसको बनाने का बेसिकली आप पानी सड़ा रहे हैं, आप पानी में एलजी डाल रहे हैं, आप कुछ और नहीं कर रहे हैं, आप पानी में एलजी डाल रहे हैं। तो दो तरीका था, एक होता है क्लोज सिस्टम, एक होता है ओपन सिस्टम। आपको कुछ नहीं, अगर पानी को कहीं हवा से नहीं मिलने दे रहे हैं, मतलब इस तरह से आप पूरा उसको सर्किल में चला रहे हैं, तो आप बोलेगा कि अच्छा इसमें मतलब ये कार्बन डाइऑक्साइड कैसे लेगा। जनरली एक एयर पंप अलग से रखा जाता है, या कभी कभी इसको कोल पावर प्लांट के पास में लगाया जाता है, जिसमें कोल पावर प्लांट का एग्जॉस्ट इसमें डाल दिया जाता है। तो ये एयर स्क्रबर की तरह काम करता है और प्लस कार्बन डाइऑक्साइड दोबारा ये एब्जॉर्ब कर लेता है। और इस तरह के एक आते हैं ओपन पॉन्ड, ये सस्ता है लेकिन ज़्यादा देता नहीं है, मतलब पर हेक्टेयर में ये कितना लीटर देगा ये कम होता है, ये पर हेक्टेयर में ज़्यादा लीटर देगा लेकिन महंगा होता है। तो प्रोस के बारे में हम लोग इसका बात करते हैं, मतलब इस सिस्टम का फ़ायदा क्या होता है। सबसे पहला फ़ायदा ये होता है कि ये pollutants हटा सकता है पानी में। जैसे कि आप लोग को पता है कि अगर कोई साबुन इस्तेमाल करता है, साबुन में नमक होता है, मतलब नमक ही है, सॉल्ट ही है, केमिस्ट्री वाले अपने किसी फ्रेंड से पूछिए वो क्या है। तो वो सब अगर पानी में चला जाता है वो पानी सेफ नहीं रहता, हम लोग उसको पी नहीं सकते और मछली भी उसमें रह नहीं सकती, और प्लस उस पर खेती भी आप नहीं कर सकते। मतलब वो मतलब कुछ एक दो बार तक फसल हैंडल कर लेगा, दूसरी तीसरे बार में मर जाएगा। तो उस पानी को आपको साफ़ करना है। तो पानी में बहुत चीज़ हम लोग ऐड करते हैं, जैसे कि अमोनिया, जो कि आपको पता है फसल का जो पानी होता है वो आप पीना नहीं चाहिए। मान लीजिए आप किसी कोई खेती कर रही है और उसमें खूब सारा अमोनिया का ये फर्टिलाइज़र डाला गया, उससे जो पानी निकल रहा है, मतलब बारिश में जो पानी गिरा और उस निकल के नदी में गया, वो पानी जहरीला हो जाता है। क्योंकि ऐसा नहीं कि उसमें जहर है, बस अमोनिया अगर ज़रूरत से ज़्यादा होगा तो मतलब एक छोटे कॉन्सेंट्रेशन में कोई नुकसान नहीं करता है, लेकिन एक जैसा हम लोग फर्टिलाइज़र एक्स्ट्रा डाल रहे हैं, खूब डालते हैं, मतलब एक दो क्विंटल में डाला जाता है भारी भरकम, वो खतरनाक होता है। एलजी को उससे कोई लेना देना नहीं है। एलजी अमोनिया आराम से खा जाता है, नाइट्रेट्स खा जाता है, फॉस्फोरस फॉस्फेट्स ये सब तो एकदम आंख मूंद करके खा जाता है। मतलब ये सब इसके लिए फ्री खाना है। इसीलिए आप देखते हो कि पानी सड़ता है तो वहाँ एलजी हो जाता है। वो पानी को आराम से साफ कर सकता है, मतलब ये सब उसके लिए खाना है, इसको उससे लड़ना नहीं है, उससे झगड़ना नहीं है, ये सब उसी को खा के रहता है। तो पानी जैसे मान लीजिए आप एक शहर है, आपका छोटा शहर है, छोटा सा मतलब जगह है, उसका सारा सुएज जो है वो आप एक एलजी बायोडाइजेस्टर प्लांट में डाल सकते हैं, जिसमें एलजी उससे सब चीज़ निकाल देगा और जो पानी साफ हुआ वो या तो आप नदी में छोड़ दीजिए या तो वापस उसको अंडरग्राउंड वाटर में डाल दीजिए। तो पानी ट्रीटमेंट के लिए बहुत अच्छा है। दूसरा आप ये समझिए कि पानी तो आप ट्रीट कर दिया और उससे जो बायो मास निकला उस बायोमास को आप निचोड़ के आपसे तेल भी निकाल दिए। अब बायोमास जो बचा रह गया, जो आपका ये बचा रह जाएगा, उसका क्या कीजिएगा, ये जानवरों को अच्छे से खिलाया जा सकता है, ये उनके लिए रोटी जैसा काम करेगा। तो ऐसा भी नहीं कि आपका बायोमास निकला तो एक कचरा निकल गया, नहीं, ये आराम से इस्तेमाल किया जा सकता है। दूसरा ये आप समझिए कि ये पूरी तरह से तेज है, मतलब आप ये समझिए कि कोई भी फसल आप उगाते हैं या तो साल में एक बार उगेगा या कुछ कुछ महीने पे एक एक बार उगेगा। तो कितना भी बड़ा आप खेती कर रहे हैं ये आपको पर दिन दे सकता है, मतलब पर दिन ये आपका तेल निकाल के दे सकता है, या पर हफ्ते, मतलब डिपेंड करता है आप किस तरह का स्ट्रक्चर बनाए। कुछ लोग कोशिश करेंगे कि महीना महीना ताकि एकदम ठोस फसल उगे, कुछ लोग चाहेंगे कि नहीं नहीं जल्दी जल्दी निकले तो डेली निकालें। वो आप डिसाइड कर सकते हो कि एलजी कुछ घंटे में ग्रो करता है, प्लांट की तरह नहीं एक दो हफ्ता लग जाता है ग्रो करने में, बहुत जल्दी ग्रो करता है, बताया बहुत छोटा है। तो स्पीड के मामले में तो इससे आपको सोचना ही नहीं है, मतलब ये फट से काम कर लेगा।
तो अगर सब चीज़ इतना अच्छा है तो कोई हर कोई इस्तेमाल क्यों नहीं कर रहा? पहला, इसका कमर्शियल वाइबिलिटी अभी तक नहीं आया। मतलब जितना खर्चा लगेगा एक बड़े प्लांट बनाने में, उतना पैसा अगर आप सीधे लेके बैंक में रख दीजिए, मान लीजिए 10 अरब रुपया लग रहा है इसको बनाने में, आप 10 अरब रुपया सीधे बैंक में रख दीजिए, आपको उस पर जितना इंटरेस्ट मिलेगा वो भी ये नहीं मैच कर सकता। मतलब ये अभी प्रॉफिट नहीं देता है। इसीलिए आप कई बार सुने हो ना, करोड़पति लोग हर भी चीज़ में क्यों नहीं खर्च कर देते, वो इसीलिए क्योंकि उतना पैसा अगर वो कहीं रख दे तो उसके बाद भी मतलब उनको इंटरेस्ट मिलेगा, तो इस इंटरेस्ट से तो आगे बढ़ो ना, नहीं तो उनको भी अपना पैसा को बढ़ाना है तो वो कैसे कर देंगे। तो कोई भी कंपनी ये नहीं कर सकती, गवर्नमेंट कर सकती है। और एक गवर्नमेंट ने ही किया था, यूएस की गवर्नमेंट ने किया था, ऑयल एम्बार्गो के दरमियान ये सब पे रिसर्च किया था, जिसके चलते ये सब पता चला। लेकिन उसके बाद ये लोग इराक वॉर स्टार्ट कर दिए और तेल को सीधे मतलब तेल का अल्टरनेट निकाले, मतलब तेल का एक वो बेहतर तेल बनाने के जगह पे ये लोग तेल ही निकालने लगे, मतलब वापस वहीं चला गया जो बंदा मतलब अमेरिका का ही प्रेसिडेंट ने किया था। फिर बुश आके बोलते हैं नहीं भैया हम सीधे जाके मार देते हैं ना, 500 मिलियन डॉलर हर दिन खर्च करते हैं लड़ाई में, ज़्यादा सस्ता पड़ेगा। तो इसीलिए कमर्शियल वाइबिलिटी इसका नहीं है। लेकिन हाँ, जैसे जैसे तेल का दाम बढ़ते जाएगा, एक पॉइंट के बाद ये सस्ता हो ही जाएगा। मतलब अभी जैसे तेल 100 रुपये लीटर हो रहा है और मान लीजिए ये 90 रुपये लीटर दे रहा है, तो अब लोग बोलेंगे अब थोड़ा सा रुको, थोड़ा रुको। जहाँ तेल 150 रुपये लीटर हो गया और ये घटते जाएगा, 80 रुपया पर लीटर आ गया, तब प्रॉफिट होने लगा, तब लोग बोलेगा अच्छा अब हम इस पर इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो वो आज नहीं तो कल सॉल्व हो जाएगा। दूसरा, इसको बहुत लोग जब तेल का दाम बढ़ रहा था शुरू के 2000 में, बहुत बायोफ्यूल वाली कंपनी आ गई जो मतलब गन्ने से तेल बनाने लगी, कौन से मतलब यानी भुट्टे से तेल बनाने लगी, वो सब इतना इन्वेस्ट कर डाले और लेकिन वो सिस्टम तो अच्छा था ही नहीं, क्योंकि बता रहे हैं आप फसल वाली ज़मीन को आप तेल में बदल रही है, आइडिया अच्छा था ही नहीं। तो ये सब करने के कारण जो बायोफ्यूल वाले के वो फंस गए हैं ऐसे जगह पे कि वो लोग नहीं चाहते कि एलजी वाला जल्दी पकड़े, क्योंकि उनका जो इन्वेस्टमेंट हुआ है कई लाख करोड़ का वो फंस जाएगा, वो बर्बाद हो जाएगा। उसलिए वो लोग अब इसको कंपटीशन देने लगे। तेल तो अलगे कंपटीशन दे रहा था, बायोफ्यूल ही अब कंपटीशन देने लग गया। तो मतलब समझिए, वो लोग अगर इसमें इन्वेस्ट करते तो ऑब्वियसली आज सही जगह पे होते, लेकिन उन्होंने किया नहीं। बहुत कंपनी कूद गई कि मतलब हम गन्ने से बनाएंगे, सोयाबीन से बनाएंगे, ये सब से बनाएंगे, मतलब बेवकूफ़ी की भी हद होती है। और उसके बाद अभी एलजी, अभी अगर आप स्टार्ट करते हैं, मान लीजिए आप अपने छत पे उगाने लगते हैं, बेयरली आपको बहुत अच्छा अगर आपका उपज रहा तो मतलब एक हफ्ते में शायद आधा लीटर या 1 लीटर मिल जाए। लेकिन अभी हम लोग को बहुत R&D करना है कि तेल निकालें कैसे, मतलब कम से कम ऊर्जा खर्च करके ज़्यादा से ज़्यादा तेल कैसे निकालें, तेल रिफाइन कैसे करें, प्लस इस एलजी जो है, एलजी की कौन सी जात हमारे लिए सबसे अच्छी रहेगी। जैसे आप फसल मतलब चावल के ही कई हज़ार फसल होते हैं, तो वैसे ही एलजी का भी बहुत सारा है, एलजी का तो सबसे ज़्यादा है, तो ये भी सोचना पड़ेगा कौन सा है उसका सबसे अच्छा से देता है। तो अभी खर्चा इस पर अभी और करना, मतलब इस पर थोड़ा एक दो यूनिवर्सिटी लेवल का रिसर्च करना बाकी है।
तो भविष्य में क्या होगा, सबसे जल्दी अभी जो है आज के टाइम में भाई सबसे पहले इसका इस्तेमाल होने लगेगा, जिसको कहते हैं क्लीनर की तरह। ये मतलब क्लेंजिंग की तरह काम करेगा, जिसमें ये CO2 जो निकलता है ये प्लांट से, कोल फायर पावर से, उसको खाएगा। फिर कई जगह पे इसको रोड के साइड में बनाने की कोशिश की जा रही है ताकि जो हाईवे का पोल्यूशन है वो घटने लगे। तो एज ए क्लीनर ये बहुत अच्छा काम करने लगा है। तो और आपको तो आजकल एक्वेरियम के लिए एलजी स्क्रबर मिल जाता है, मतलब अगर आपके बहुत बड़ा एक्वेरियम है तो एलजी स्क्रबर लगा सकते हैं, क्योंकि वो खुद ब खुद अपने आप साफ करता रहेगा। तो एज ए क्लीनर ये हवा और पानी दोनों को साफ कर सकता है। हवा से ये कार्बन डाइऑक्साइड निकाल देगा और पानी से तो नाइट्रेट्स वाइट्रेट्स निकाल देगा। तो बहुत अच्छा क्लीनर है। तो अभी के मामले में इसका अगर मल्टी यूज़ किया जाए कि जहाँ पे आप इसको कोल पावर प्लांट को बेचिए, देखिए आपको स्मोक स्टैक है उसको तो स्क्रबिंग करने के लिए या तो आप फ्लू ग्लास ट्रीटमेंट बनाइए या एलजी वाला लगाइए। एलजी वाले में फायदा कि आपको तेल मिल जाएगा उसके बाद, तो डबल प्रॉफिट हो रहा है वहाँ पे। और पानी वाले ट्रीटमेंट में आपको पानी ट्रीट तो करना ही है, नहीं ट्रीट कीजिएगा तो अगले साल फसल नहीं उगेगा। तो आप ट्रीट करने के लिए या तो सीधे सीधे ट्रीट कीजिए मेहनत करके, या एलजी से कीजिए, क्योंकि एलजी से करने पे आपको तेल मिल जाएगा फ़ायदा में। और उसके बाद जो वो तेल का बायोमास निकला वो या तो आप वापस फसल में डाल दीजिए फर्टिलाइज़र की तरह, या वापस आप उसको जानवर को खिला दीजिए, या वापस एलजी में डाल दीजिए। तो मतलब समझिए बहुत बढ़िया इसका यूज़ किया जा सकता है। और जैसे जैसे हम लोग इसका बड़ा प्लांट बनाएंगे, मतलब जैसे आपको पता है मैंने सोलर के बारे में कई सारे वीडियो बनाए जो आप यहाँ चेक कर सकते हैं, कि जैसे जैसे हम लोग बड़ा प्लांट बनाते जाएंगे पर लीटर का दाम घटते चला जाता है। इसीलिए कोई भी लोग फैक्ट्री बनाते हैं, घर में आप कोई भी चीज़ बना सकते हैं, आप गाड़ी भी घर में बना सकते हैं, लेकिन पर गाड़ी आपका दाम आएगा 700-800 लाख रुपया दाम आ जाएगा, कई हज़ार करोड़ आएंगे दाम पर गाड़ी। इसीलिए फैक्ट्री में बनाया जाता है, जब बहुत सारे पीस बनाने से आपको दाम कम हो जाता है। तो जैसे जैसे बड़ा बड़ा प्लांट बनता जाएगा हम लोग का दाम घटते जाएगा। तो उम्मीद यही कर रहा हूँ कि जैसे जैसे बड़े प्लांट बनेंगे तेल का दाम बढ़ता जाएगा, इसका दाम घटता जाएगा, तो कुछ टाइम के बाद ये हम लोग को हर दिन में यूज़ करने लगेंगे। और अगर Hydrocarbon फ्यूल सेल आ गया, जैसे कि आप लोगों को बहुत लोगों को पता है कि फ्यूल सेल बहुत चला था, जिसमें मैंने वीडियो बनाया हाइड्रोजन फ्यूल इकोनॉमी के बारे में। हाइड्रोजन फ्यूल सेल अच्छा तो है, लेकिन कोई काम करने के लिए हाइड्रोजन कोई अच्छा फ्यूल है नहीं, तो हाइड्रोजन से ज़्यादा बेटर होता है Hydrocarbon, मतलब डेंसिटी के मामले में। लेकिन अभी तक का जो भी मैंने फ्यूल सेल पाया, जो नीचे मैंने लिंक पे दिया हुआ है, वो सिर्फ मीथेन पे काम करेगा या ब्यूटेन पे या एलपीजी पे काम करेगा, मतलब वो पेट्रोल या डीजल जितना नीचे नहीं आता है, मतलब कार्बन और हाइड्रोजन का रेशियो में नीचे में पेट्रोल है तो वहाँ नहीं आता है अभी। तो जिस दिन वो आने लगा तो इस सब का इस्तेमाल करना और आसान हो जाएगा। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन Algae Biodiesel के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा हो, कुछ सीखने को मिला हो। अगर ऐसा है तो आप लाइक कर दीजिए, अगर आपको इतना अच्छा लगा है तो आप शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के बीच में। और मैं कहूँगा कि अगर आपको नहीं पसंद है कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कीजिए और आप कमेंट लिखिए कि अगले episode में आप क्या देखना चाहेंगे। और अगर आपने सही में यहाँ तक देख लिया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कीजिए और घंटी बजाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। आपने मेरा वीडियो देखा ये जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।